नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके इस चैनल mastertoyaj में। कृपया चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आज के अपने इस वीडियो में हम DSSSB PRT के TEACHING METHODOLOGY के पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। यह क्वेश्चन पेपर 7 मार्च 2022 को शिफ्ट फर्स्ट में हुआ था, जिसके हम पार्ट फर्स्ट को देखेंगे। इसमें 5 पार्ट हैं जिसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पार्ट फर्स्ट में हम 20 क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन दिया गया है इसमें संज्ञानात्मक क्षमताओं में मात्रात्मक अंतर को मापने के लिए उन परीक्षण, उन परीक्षणों का उपयोग करना चाहता है जो संज्ञानात्मक क्षमताओं को इंगित करता है या पूर्वानुमान लगाता है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है मानस मिति दृष्टिकोण, दूसरा ऑप्शन है व्यवहारवादी दृष्टिकोण, तीसरा ऑप्शन है पियाजे का दृष्टिकोण और चौथा ऑप्शन है बेले दृष्टिकोण। इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट मानस मिति दृष्टिकोण। मानस मिति दृष्टिकोण क्या है देखते हैं। मानस मिति पद्धति बुद्धि कौशल को संग्रह के रूप में देखती है, बुद्धि को कौशल के संग्रह के रूप में देखती है, जिसे संज्ञानात्मक क्षमताओं, तर्क, संज्ञानात्मक क्षमता के अंतर्गत क्या क्या आता है, तर्क, समस्या समाधान, योजना, अमूर्त सोच, जटिल विचार समझ और अनुभव से सीखना के एकल सूचकांक के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। मतलब इसमें कहा गया है कि बुद्धि को कौशल के संग्रह के रूप में मानस मिति पद्धति देखती है, जिसमें संज्ञानात्मक क्षमताओं के एकल सूचकांक के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, बाल्यावस्था में मनोसामाजिक विकास के संदर्भ में सहकर्मी संबंधों के सकारात्मक प्रभाव क्या हैं। इसमें दिया गया है पहला, जैसे जैसे बच्चे माता-पिता के प्रभाव से दूर होने लगते हैं, सहकर्मी समूह नए दृष्टिकोण खोलता है और उन्हें स्वतंत्र निर्णय लेने के लिए मुक्त करता है। दूसरा दिया गया इसमें कुछ नस्लीय और जातीय समूहों के सदस्य के प्रति प्रतिकूल अभिवृत्ति को पुनर्बलित करने की प्रवृत्ति। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है केवल फर्स्ट, दूसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड और तीसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, चौथा ऑप्शन है केवल सेकंड। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, केवल फर्स्ट। यानी जैसे जैसे बच्चे माता पिता के प्रभाव से दूर होने लगते हैं, सहकर्मी समूह नए दृष्टिकोण खोलता है और उन्हें स्वतंत्र निर्णय लेने के लिए मुक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मध्य उम्र के बच्चों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी स्मरणीय रणनीति सही है। पहला दिया गया है 5 और 6 वर्ष के बच्चे बाह्य स्मृति उपकरणों का उपयोग कर सकते हैं। दूसरा दिया गया है ज़्यादातर बच्चे कम से कम 10 वर्ष की आयु तक ग्रुपिंग नहीं करते हैं। तीसरा दिया गया है 4 साल की उम्र में सचेत दोहराव अनायास कर सकते हैं। पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है, ऑप्शन फर्स्ट है फर्स्ट सेकंड और थर्ड, ऑप्शन सेकंड है फर्स्ट और थर्ड, ऑप्शन थर्ड है फर्स्ट एंड सेकंड और ऑप्शन फोर्थ है फर्स्ट सेकंड थर्ड। इसका राइट आंसर है option number third first and second, यानी 5 और 6 वर्ष के बच्चे बाह्य स्मृति उपकरणों का उपयोग कर सकते हैं और दूसरा ज़्यादातर बच्चे कम से कम 10 वर्ष की आयु तक ग्रुपिंग नहीं करते हैं। ये राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है।
पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से प्रतिरूपता का कौन सा युग्म सुमेलित, सही सुमेलित है? पहला दिया गया है अदृश्य प्रतिरूपता, शरीर के उन हिस्सों का उपयोग करके नकल करना जिन्हें बच्चा नहीं देख सकता, जैसे कि मुंह। और दूसरा दिया है दृश्यमान प्रतिरूपता, शरीर के उन हिस्सों का उपयोग करके नकल करना जिन्हें बच्चा देख सकता है, जैसे पैर और हाथ। इसमें ऑप्शन दिया गया है, पहला है केवल फर्स्ट, दूसरा है केवल सेकंड, तीसरा है फर्स्ट एंड सेकंड और चौथा है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड। इसका राइट आंसर है option number third, first and second दोनों दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस प्रक्रिया द्वारा शिशु और देखभालकर्ता एक दूसरे को भावनात्मक अवस्थाओं का संचार करते हैं और उचित प्रतिक्रिया देते हैं? जिसमें पहला ऑप्शन दिया गया है अलग विनियमन, दूसरा ऑप्शन है पारस्परिक विनियमन और तीसरा ऑप्शन है विशिष्ट विनियमन और चौथा ऑप्शन है पृथक विनियमन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकेंड, पारस्परिक विनियमन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किशोरावस्था में शारीरिक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन परिपक्वता का वर्णन करता है? पहला दिया है इस प्रक्रिया में आमतौर पर दोनों लिंगों के लिए लगभग चार वर्ष लगते हैं। दूसरा दिया गया है इसमें यौवन के दौरान लड़कों और लड़कियों दोनों में होने वाले शारीरिक परिवर्तनों में किशोरावस्था में समृद्धि की तीव्रता शामिल है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, दूसरा ऑप्शन है केवल सेकंड और तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों। इसका राइट आंसर है option number four, first and second दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के लिए मित्रता का लाभ है? पहला है बच्चे मित्रों के साथ स्कूल का ज़्यादा आनंद लेते हैं। दूसरा है मित्रता मदद और आत्मसत्यापन का एक स्रोत है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, दूसरा ऑप्शन है केवल सेकंड, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों। इसका राइट आंसर है option number four, first and second दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर एट है, शिशु और देखभालकर्ता के बीच पारस्परिक स्थायी संबंध है। पहला दिया है इसमें लगाव, दूसरा ऑप्शन है समझौता, तीसरा ऑप्शन है प्रतिस्थापन और चौथा ऑप्शन है दंड। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, लगाव। लगाव शिशु और देखभालकर्ता के बीच पारस्परिक स्थायी संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, लैंगिक स्थिरता क्या है? पहला दिया है अपने लिंग के बारे में बच्चे की जागरूकता सुसंगत होती है। दूसरा है इसे लिंग श्रेणी की स्थिरता भी कहा जाता है। इसमें ऑप्शन दिया है, पहला ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों, इसमें फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों। दूसरा ऑप्शन है केवल सेकेंड, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर है option number first, first and second दोनों, दोनों सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जेंडर स्कीमा सिद्धांत से संबंधित नहीं है? पहला ऑप्शन इसमें कैरल लिन, दूसरा है हलवर्सन, तीसरा ऑप्शन है सिगमंड फ्रायड और चौथा ऑप्शन है सैंड्रा बेमो। इसका राइट आंसर है option number third Sigmund Freud. Sigmund Freud मन और चेतना के मनोवैज्ञानिक हैं, मनोविश्लेषणवादी हैं। जेंडर स्कीमा क्या है? बच्चे को नई सामाजिक जानकारी का बोध कराने के लिए एक साधन प्रदान करके बच्चे के अनुभव को व्यवस्थित करता है। जेंडर स्कीमा सिद्धांत ने जोर देकर कहा कि बच्चे उस संस्कृति से पुरुष और स्त्री भूमिकाओं के बारे में सीखते हैं जिसमें वे रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जन्म आघात क्या है? पहला ऑप्शन इसमें जन्म के पंद्रह दिनों के अंदर चोट लगना, दूसरा ऑप्शन है जन्म के दो दिनों के अंदर चोट लगना, तीसरा ऑप्शन है जन्म के समय लगी चोट और चौथा ऑप्शन है जन्म के पांच दिनों के अंदर चोट लगना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, जन्म के समय लगी चोट जन्म आघात कहलाती है। जन्म आघात जिसे दर्दनाक प्रसव के रूप में भी जाना जाता है, जन्म के दौरान या जन्म के समय होने वाली घटनाओं के कारण होने वाली गंभीर मनोवैज्ञानिक क्षति को दर्शाता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, पूर्व संक्रियात्मक विचार के संदर्भ में प्रतीकात्मक कार्य क्या है? पहला है प्रतीकों या मानसिक अभ्यावेदन का उपयोग करने की क्षमता। दूसरा दिया गया इसमें प्रतीक बच्चों को शारीरिक रूप से उपस्थित हुए बिना उन्हें याद रखने और उनके बारे में सोचने में मदद करते हैं। पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, दूसरा ऑप्शन है केवल सेकंड, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर है option number first, first and second दोनों, दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, प्रसव की कितनी अवस्थाएं होती हैं? पहला ऑप्शन है तीन, दूसरा ऑप्शन है चार, तीसरा ऑप्शन है दो और चौथा ऑप्शन है पांच। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी चार। प्रसव की चार अवस्थाएं होती हैं। प्रसव की चार अवस्थाओं में पहला है गर्भाशय का या ग्रीवा का फैलाव होता है, दूसरे में बच्चे की डिलीवरी के बारे में बात की जाती है, तीसरा चरण प्रसव के बाद जब प्लेसेंटा को बाहर ढकेला जाता है और चौथा पुनः स्थापित होना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, प्रारंभिक बाल्यावस्था में संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में मन के विकास का सिद्धांत क्या है? पहला दिया है यह मस्तिष्क की परिपक्वता और संज्ञान में सुधार को दर्शाता है। दूसरा है वंशानुगत और पर्यावरणीय प्रभाव विकास में एक बड़ी भूमिका निभाते हैं। पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है केवल सेकंड, दूसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट, तीसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों। इसका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर है option number four, first and second दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, शिशु विकास के बेली स्केल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? पहला दिया है तीन महीने तीन महीने में पीछे से मुड़ता है। दूसरा दिया गया है नौ महीने में खुद के, खुद को खड़े होने की स्थिति में उठाता है। पहला ऑप्शन दिया गया है इसमें केवल सेकंड, दूसरा है केवल फर्स्ट, और तीसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, और चौथा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड। इसका राइट आंसर है option number third, first and second दोनों, मतलब दोनों सही है। देखते हैं शिशु और बाल विकास का बेली स्केल मूल रूप से मनोवैज्ञानिक नैन्सी बेली द्वारा विकसित मापों की एक मानक श्रृंखला है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से एक से बयालीस महीने की उम्र तक के शिशुओं और बच्चों के विकास का आकलन करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, बाल्यावस्था में शारीरिक विकास के संदर्भ में पेशी विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला दिया इसमें मध्य बाल्यावस्था में इसमें सुधार होना जारी रहता है। दूसरा दिया गया है छह वर्ष की उम्र में बच्चे दूर से फेंकी गई छोटी गेंदों के रास्तों को आंक सकते हैं और अवरुद्ध कर सकते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों सही है। दूसरा ऑप्शन है केवल सेकंड है। तीसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, और चौथा ऑप्शन है केवल फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर केवल फर्स्ट, यानी मध्य बाल्यावस्था में इसमें सुधार जारी रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शारीरिक वृद्धि और परिवर्तन का वर्णन करता है? इसमें पहला दिया है एक वर्ष की आयु में बच्चे अपनी बचकानी गोलाई खोना शुरू कर देते हैं और बचपन के पतले एथलेटिक रूप को अपना लेते हैं। दूसरा दिया है तीन वर्ष की आयु में बच्चों के पेट की मांसपेशियां विकसित होती हैं, बच्चों के पेट की मांसपेशियां कसती हैं। पहला ऑप्शन दिया है केवल सेकंड, दूसरा ऑप्शन दिया गया इसमें ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट केवल सेकंड, यानी तीन वर्ष की आयु में बच्चों के पेट की मांसपेशियां विकसित होती हैं और बच्चे के पेट की मांसपेशियां कसती हैं, ये राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टीन है, स्वयं का वर्णन करने के लिए उपयोग की जाने की जाने वाली विशेषताओं का समूह है। पहला है स्वचिंता, दूसरा ऑप्शन है स्वपरिभाषा, तीसरा ऑप्शन है स्वप्रेरणा और चौथा ऑप्शन है स्व अवधारणा। तो क्वेश्चन नंबर एट्टीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू स्वपरिभाषा। स्वपरिभाषा स्वयं का वर्णन करने के लिए उपयोग की जाने वाली विशेषताओं का समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, शैशवावस्था में उत्तेजना की निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था उनकी सही उनकी गति से सही रूप से सुमेलित है? पहला दिया है अनियमित नींद, मांसपेशियां मरोड़ती है लेकिन कोई बड़ी हलचल नहीं होती है। दूसरा है चेतावनी निष्क्रियता, इसमें शांत गति चारों ओर देखते हुए सिर अंगों को हिला सकता है।
इसमें ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है केवल फर्स्ट, दूसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, तीसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड और चौथा ऑप्शन है केवल सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर है option number two, first and second दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20 है, रफ एंड टम्बल प्ले में शामिल होता है। पहला है कुश्ती, दूसरा है मारना, तीसरा है पीछा करना। पहला ऑप्शन दिया है इसमें फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, दूसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट एंड सेकंड, चौथा ऑप्शन है केवल सेकंड एंड थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट आंसर है option number first, first second and third, यानी रफ एंड टम्बल प्ले में कुश्ती, मारना, पीछा करना सभी शामिल है। रफ एंड टम्बल खेल तब तब होता है जब बच्चे एक दूसरे पर चढ़ना, कुश्ती करना, इधर उधर लुढ़कना, यहाँ तक कि लड़ने का नाटक करने जैसी चीजें करते हैं। तो दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हमने DSSSB के TEACHING METHODOLOGY के पार्ट फर्स्ट यानी 20 क्वेश्चन को लगभग सॉल्व कराया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।